दोस्तों आज की वीडियो में आपको समझाऊंगा कि कैसे एक Foot स्विच के साथ हम Contactor का कनेक्शन करते हैं। आपको यहाँ एक बार मैं इसको ऑन करके दिखाऊं तो जैसे ही अपना Foot स्विच को हम प्रेस करेंगे तो हमारा इधर आप देखेंगे कि लोड ऑन हो जाएगा इस Contactor के थ्रू। इस Foot स्विच से या Pedal Switch से हम अपना Contactor को कंट्रोल कर रहे हैं। जैसे ही इसको दबा रहे हैं तो आप देख पाएंगे कि हमारा Contactor होल्ड और अनहोल्ड हो रहा है। इसका दोस्तों हम यूज करते हैं ज़्यादातर अपना सिलाई मशीन में या जितनी भी हमारी प्रेस मशीन होती हैं, जैसे मेटल को प्रेस करना होता है, दोनों हाथों से कुछ इस तरीके से हम अपना मटेरियल संभालते हैं और पैर से ऐसे करके इसको दबा देते हैं तो हमारा Contactor होल्ड हो जाता है। दोस्तों मैं आपको एक बार एनिमेशन से सिखा देता हूं कि कैसे हमें wiring करना है, उसके बाद हम प्रैक्टिकल wiring समझेंगे। Contactor के नीचे आप देखेंगे Foot स्विच लगा हुआ है, इसी को हम Pedal Switch भी बोलते हैं। इसका सीरीज में हम कनेक्शन करना होता है। तो जो हमारा एमसीबी है इसके नीचे वाले पॉइंट पर हम न्यूट्रल और फेज दे देंगे कुछ इस तरीके से, जैसे आप देख सकते हैं। एमसीबी के ऊपर वाले पॉइंट से हम न्यूट्रल को आउट करेंगे और इसको ले जा करके Contactor की कॉइल के अंदर लगा देंगे। Contactor की कॉइल में दो पॉइंट होते हैं, एक ए वन और दूसरा हमारा बी वन। तो आप चाहो न्यूट्रल को ए वन पर लगा सकते हो, आप चाहो तो बी वन पर लगा सकते हो। अब जो हमारा एमसीबी का ऊपर वाला पॉइंट है यहीं से फेज को आउट करेंगे और इसको पहले हम Foot स्विच में लेकर के जाएंगे। Foot स्विच जो है इसके अंदर आपको तीन वायर देखने को मिलेंगे, कॉमन, एनओ और एनसी। अभी हमारा Foot स्विच ऑफ है, मतलब हमको इसका एनओ पॉइंट यूज करना है। थोड़ी देर में आपको प्रैक्टिकली इसका एनओ एनसी में दिखाऊंगा। तो जो कॉमन पॉइंट होता है वहाँ हमने फेज दे दिया है और एनओ से सप्लाई को आउट करके इसको Contactor की कॉइल के अंदर कनेक्ट कर देंगे। जैसे ही हम Foot स्विच को दबाएंगे तो एनओ एनसी हो जाएगा और Contactor हमारा ऑन हो जाएगा। दोस्तों आप यहाँ देखेंगे कि मैंने पावर wiring करके रखी हुई है। कंट्रोल wiring मैं आपको प्रॉपर तरीके से अभी समझाऊंगा। पावर wiring बहुत सिंपल होता है। एमसीबी के एक पॉइंट पर हमने फेज और न्यूट्रल लगाया है। एमसीबी के आउटपुट से फेज और न्यूट्रल को आउट करके हम Contactor के जो पावर टर्मिनल होते हैं यहाँ लेके गए हैं और Contactor से आउटपुट में हमने एक अपना बल्ब कनेक्ट कर दिया है। एज ए लोड इसको कंसीडर कर सकते हैं। एक बार मैं इसको ऑन करके दिखाऊं तो Contactor को कुछ दबा करके हम इस तरीके से ऑन कर सकते हैं। अब मैं आपको जो हमारा Foot स्विच या Pedal Switch है इसके जो एन ओ एन सी के थ्री वायर होते हैं इनको दिखाता हूँ। इसको बनाया है सी एन सी नाम की कंपनी ने और इसका मॉडल नंबर आप इधर कॉर्नर में देख सकते हैं। दोस्तों जो हमारा मल्टीमीटर है इसकी प्रोब को हम कंटिन्यूटी पर सेट कर लेंगे कुछ इस तरीके से और इसकी जो दोनों प्रोब हैं इनको एक दूसरे में टच करके देखेंगे तो आप देख पा रहे हैं कि बीप साउंड क्रिएट हो रहा है। अभी जो हमारे थ्री वायर हैं हमें नहीं पता है कि भैया एनओ कौन सा है एनसी कौन सा है, तो हम किसी भी दो तार पर इस मल्टीमीटर की प्रोब को कुछ इस तरीके से अटैच करेंगे। आप देख पा रहे हैं ब्लैक और वाइट पर मैंने इसको टच किया है। अब इसको दबा के देखूंगा तो आप देख पाएंगे कि ये दो वायर हमारे एनसी हैं। जैसे ही दबा रहा हूं तो एनओ हो जा रहा है। अब हम इसको छोड़ करके, अभी हमने ब्लैक में चेक किया था, अब रेड में चेक करेंगे, इसको दबा के देखेंगे तो हमको समझ में आ रहा है कि हाँ भैया, हमारा जो वाइट वायर है, ये वाला वायर हमारा कॉमन वायर है और इनमें से जो रेड वायर है ये हमारा एनसी है। एक बार फिर से चेक कर लेते हैं, सॉरी मैं भी भूल गया, अभी जस्ट तो चेक ही किया था। एक बार फिर से हम चेक करेंगे तो देख पाएंगे कि रेड वायर हमारा एनओ है, क्योंकि जैसे ही इसको दबा रहे हैं तब हमारा कंटिन्यूटी शो हो रहा है। तो हमें क्या करना है, अपना रेड और जो वाइट वायर है इसको यूज करना है। ब्लैक वायर को हम काट भी सकते हैं या आप चाहो तो इसके ऊपर टैप लगा करके भी छोड़ सकते हो। दोस्तों अब मैं आपको इस Foot स्विच को खोल के दिखा देता हूँ एक बार कि इसके अंदर क्या होता है। इसके अंदर एक लिमिट स्विच लगा होता है। कभी केस में अगर आपके ये वायर टूट जाते हैं तब आप इसका कनेक्शन कैसे कर पाओगे। तो इसको हम खोल करके पहले अलग करेंगे। जो स्क्रू है सिर्फ एक ही स्क्रू हमें खोलना है। इसके बाद कुछ इस तरीके से हम इसको दबा लेंगे और ये जो एक रॉड देख रहे हैं आप इसके अंदर, इस रॉड को हमें निकालना है। काफ़ी आराम होता है, आराम से इसको निकाल सकते हैं। आपने देखा कि जैसे ही हमने इस रॉड को निकाला तो हमारा Foot स्विच अलग हो गया है और इसके अंदर एक स्प्रिंग होती है जो आप यहाँ देख सकते हैं, हाई टेंशन स्प्रिंग है। और ये छोटा सा इसके अंदर रॉड है। यहाँ देखेंगे तो आप खांचा बना हुआ है इसमें, यही हमारा जो नीचे से स्क्रू लगाते हैं वो आकर के टाइट हो जाता है। इधर आप देखेंगे तो हमारा एक छोटा सा लिमिट स्विच लगा है। कुछ इस तरीके से लिमिट स्विच हमारा काम करता है, जहां आप इसके एन और एन सी के पॉइंट देख सकते हैं। तो अभी के केस में हम इसको क्लोज कर देते हैं और अपना कनेक्शन समझ लेते हैं। इसको क्लोज करने के लिए इस स्प्रिंग को हमें कुछ इस तरीके से लगा करके कुछ इस तरीके से इसको क्लोज करना है। अभी ये सही नहीं बैठा है, एक बार इसको सही से बैठाएंगे, आप देख पाएंगे ये सही बैठ गया है। और इसके अंदर ये रॉड लगा देंगे। हमारा प्रॉपर तरीके से Foot स्विच फिर से काम करने लगा है। इसको सेंटर में करके और इसके अंदर हम स्क्रू डाल देंगे। दोस्तों इस Foot स्विच को अपने Contactor के साथ कनेक्ट करने के लिए पहले हम अपना पावर सप्लाई को ऑफ करेंगे। हमेशा ध्यान से आपको काम करना है। और जो हमारा Contactor के A1 और A2 point होते हैं तो यहाँ एक पॉइंट पर हम न्यूट्रल कनेक्ट कर देंगे। न्यूट्रल हमारा यहाँ तक आ रहा है, तो मान लेते हैं कि हम यहाँ A1 जो पॉइंट है इसके साथ अपना न्यूट्रल कनेक्ट कर देते हैं इस पॉइंट से। और जो हमारा Foot स्विच का एक वायर है इसके अंदर हम फेज दे देंगे। हमें किसी भी वायर के अंदर फेज दे सकते हैं क्योंकि हमारा दो ही पॉइंट हमको यूज करने हैं। तो चाहो तो आप MCB से फेज दे सकते हो या चाहो तो इस Contactor से ही दे सकते हो। तो अभी के केस में हम इस MCB से इसको फेज दे देते हैं और जो हमारा Contactor का A2 point है यहाँ कुछ इस तरीके से इसका कनेक्शन कर देंगे। कनेक्शन हमारा कंट्रोलिंग का हो गया है।
अब जैसे ही अपना पावर सप्लाई को ऑन करके हम अपना Foot स्विच दबाएंगे तो हमारा जो इधर लोड लगा हुआ है ये ऑन होगा, जैसा आप देख सकते हैं। जितनी देर हम दबा के रख रहे हैं उतनी देर हमारा ऑन हो रहा है और जैसे ही हम छोड़ रहे हैं वैसे ही हमारा ऑफ हो जा रहा है। दोस्तों अगर आप स्टार्टर सीरीज देखना चाहते हैं तो इधर आए वीडियो पर क्लिक करके देख सकते हैं। जल्दी ही मिलूंगा किसी अगली वीडियो में, तब तक आप अपना ख्याल रखिए। जय हिंद।